आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given a chimpanzee swinging on a swing in a sitting position. Stand up suddenly, then the time period will be. अगर वो एक क्या है हमारे पास चिंपैंजी है, अभी वो स्विंगिंग पे बैठा हुआ है और वो स्विंग कर रहा है। अब क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि अभी वो बैठ के अपना स्विंग कर रहा था और सडनली स्टैंड अप हो जाता, मतलब खड़ा हो जाता अपने स्विंग पे, तो उसके टाइम पीरियड में क्या इफेक्ट होगा। पहला become infinity, time period infinite हो जाएगा। Second option says remain same, third says increases and fourth decreases. तो हमें बताना है टाइम पीरियड के बारे में क्या हो जाएगा। किसी भी जो हमारा पेंडुलम होता है उसका time period T equals to two pi root L upon G होता है। तो यहाँ से देखेंगे हमारे पास क्या होगा, ये जो स्विंग होगा एस एच एम कर रहा होगा, मतलब सिंपल पेंडुलम की तरह काम कर रहा होगा। यहाँ से हमारे पास क्या था, एक स्विंग था। यहाँ से डायग्राम देखेंगे हमारे पास क्या था, एक स्विंग था, ठीक। ये हमारा स्विंग क्या था, एक एल लेंथ की, हम कह सकते हैं एक एल लेंथ की स्ट्रिंग से हमारा बधा हुआ था। अभी हमारा स्विंग क्या करेगा, अगर ये स्विंग करेगा तो हमारा क्या होगा, इस तरह से हमारा ये स्विंगिंग मोशन करेगा और इस मोशन को हम कहते हैं S H M type of motion. तो यहाँ से क्या करेगा, इस अपने इस मीन पोजीशन से एक बार हमारा यहाँ पे जाएगा, स्विंग हमारा यहाँ पहुँच जाएगा, फिर यहाँ से वापस अपनी मीन पोजीशन पे आएगा और फिर वापस अपने दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन पे जाएगा और इस तरह से हमारा स्विंगिंग मोशन कर रहा होगा। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि अभी आदमी इसके ऊपर एक हमारे पास बॉय बैठा था, अभी वो सिटिंग पोजीशन में था। अब अ-, अगर ये अचानक खड़ा हो जाए तो इसके टाइम पीरियड में क्या इफेक्ट होगा। तो इनिशियली जब ये बैठा था तो हम देखेंगे इस आदमी का स्विंग के साथ जो सेंटर ऑफ मास होगा, ये पॉइंट हमारा सेंटर ऑफ मास हो जाएगा, ठीक। तो जो हमारा ये लेंथ होता है, अगर टाइम पीरियड इसका देखें जब ये बैठा था तो T equals to two pi root L upon G होता है। जो एल होता है कहाँ से, इस हिंज पॉइंट से बॉडी का जो बॉब होता है उसका सेंटर ऑफ मास होता है। तो एल हमारा क्या होता है, हमेशा centre of mass to hinge point की डिस्टेंस लेते हैं। Centre of mass to hinge point की जो लेंथ होगी वो हमारा लेंथ टाइम पीरियड में यूज होती है। तो हिंज पॉइंट हमारा ए है और बॉडी का जब हमारा आदमी बैठा था इस बॉय, तो इसका सेंटर ऑफ मास हमारा यहाँ पे रहा होगा इस स्विंग पे। पर अगर सडनली अगर स्टैंड अप हो जाएगा, अगर यहाँ पे देखेंगे अब कुछ एक ऐसी सिचुएशन, हमारा स्विंग यहाँ पे था, ठीक। अगर ये बॉय अभी हमारा स्विंग मोशन कर रहा था यहाँ पे, इसकी यहाँ पे एक और डायग्राम बना लेते हैं, तो हमारा उसकी क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी। अब अगर हमारा सडनली बॉय अगर स्टैंड अप हो गया, मतलब कि इस पोजीशन पे हमारे पास बॉय यहाँ आ जाएगा, ठीक, ये हमारा बॉय अभी यहाँ पे खड़ा हो गया। अगर ये जैसे खड़ा होगा तो देखेंगे हमारा जो सेंटर ऑफ मास होगा पहले यहाँ था, अब सेंटर ऑफ मास हमारा ऊपर की तरफ उठ जाएगा, ठीक। अब जैसे ही खड़ा होगा तो हमारा सेंटर ऑफ मास यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ से देखेंगे हमारे पास जो लेंथ की वैल्यू हो जाएगी, अब हम कौन सी लेंथ लेंगे, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक हिंज पॉइंट के बीच की लेंथ, ये वाली लेंथ हमारा अब होगी। पहले क्या था, हमने टोटल लेंथ एल ले रहे थे, लेकिन जैसे ही बॉय हमारा खड़ा होगा तो सेंटर ऑफ मास हमारा थोड़ा सा ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो आदमी का जो वेट है, जो बॉय का, वो ऊपर की तरफ थोड़ा शिफ्ट हो जाएगा, तो सेंटर ऑफ मास ऊपर शिफ्ट होगा। तो जो टाइम पीरियड में हम लिखेंगे जो लेंथ की वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाएगी जैसे ही बॉय हमारा घट ऊपर की तरफ खड़ा होगा। तो जैसे हमारा बॉय ऊपर खड़ा होगा, सेंटर ऑफ मास पूरे सिस्टम का झूले और अब बॉय का ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो टाइम पीरियड में जो हम देख पा रहे हैं, time period is directly proportional to root L. तो अगर एल की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि अगर बॉय खड़ा होगा तो हमारा जो लेंथ होगी इस हिंज पॉइंट से सेंटर ऑफ मास के बीच की डिस्टेंस कम हो जाएगी। हमेशा याद रखिए टाइम पीरियड लिखते समय जो ये लेंथ लेते हैं कहाँ से कहाँ तक लेते हैं, हिंज पॉइंट से बॉडी के सेंटर ऑफ मास पे। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये लेंथ एल डैश हो जाएगी। जब इसका टाइम पीरियड लिखेंगे, चूंकि एल डैश की वैल्यू हमारा एल से कम है, सेंटर ऑफ मास ऊपर शिफ्ट हुआ होगा तो एल डैश हमारा कम हो जाएगा, तो time period directly proportional to root L. अगर एल की वैल्यू घटेगी तो हमारा टाइम पीरियड भी यहाँ से क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो हमारा टाइम पीरियड हो जाएगा वो डिक्रीज हो जाएगा। क्यों डिक्रीज होगा? क्योंकि अगर बॉडी सडनली खड़ा हो जाएगा आदमी इस झूले पे, स्विंग पे, तो उसका सेंटर ऑफ मास ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, तो जो ये लेंथ हो जाएगी वो इफेक्टिव लेंथ हमारी रिड्यूस हो जाएगी। अगर लेंथ रिड्यूस हो जाएगी, चूंकि time period is directly proportional to root L, तो हमारा टाइम पीरियड भी रिड्यूस हो जाएगा अगर लेंथ रिड्यूस होगी तो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हमारा टाइम पीरियड रिड्यूस हो जाएगा। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।